हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको राजिस्तान की राजधानी जिसे गुलाबी नगरी भी कहा जाता है हाँ जी सही समझे आप मैं जैपूर के बात कर रहे हैं दोस्तों इस शहर में हवेलियों और किलों की भरमार है इस नगर को सवाई जैसिंग दृत्तिय ने 1727 में बसाया था जैपूर में आने के बाद पता चलता है कि ऐसा लगता है कि आप रजवाड़े शहर में आ रहे हैं शाही साफा बांधे जैपूर के बनना लेंगा चुन्नी पहने सजी नारियां गफशप मारते जैपूर के व्रद्द लोग राजिस्तानी भाशा में क यहां का फोक डांस और गुर सवारी हातियों की सवारी और उट की सवारी बहुत अच्छे लगती है तो मैं आज आपको आठ फेमस जगाओं के बारे में बताऊंगी जैपूर की जह आपको गूमने में बहुत मजा आएगा पहली है जंतर मंतर जंतर मंतर सवाई जैसिंग सवारा 1728 से 1738 के बीच बना एक वैद्शाला है इस वैद्शाला में 28 प्रमुक यंत्रे है जो समयम आपने ग्रेंड की भविश्य बानिक करने किसी तारे की गति एवं स्थिति जानने सौर मंडल के ग्रहों के दिकपात जानने आदी में सायक है यह बच्चों को बहुत पसं मान सागर जील के मध्य स्थित है इसे जील के बीचों बीच होने के कारण आई बॉल भी का जाता है इसे रोमांटिक महल के नाम से भी जाना जाता है यहां की नरसरी में एक लाग से भी जादा पेड़ लगी है जो राजिस्तान के सबसे उच्चे पेड़ है इसमें थर्ड ह इसे आमेर का किला या आमेर दुर्ग भी कहा जाता है यह जैपुर के आमेर शेत्र में एक उची पहाडी पर इस्तित एक परवतिय दुर्ग है यह देखने की सबसे पसंदीदा जगए इसका निर्मान राजपूत मान सिंग ने करवाया यह महल अपने कलात्मक विशुद वास्तु शैली के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद है यह पहाडी के निचली बिंदू परिस्तित है इस महल को सन 1799 में महराजा सवाई प्रताप सिंग ने बनवाया था इसकी अधिति पांच मंजिला इमारत जो उपर से तो केवल देड़ फुट चोड़ी है लेकिन बाह जरोखा कहते हैं इसे प्रकार इसका नाम हवा महल पड़ा फिफ्ट है सिटी पैलेस जैपूर जैपूर राजिस्तान के सबसे प्रसिद एतिहासिक वे सबसे ज़्यादा पसंदीदा जगय है यह जैपूर के बीच में इस सित है इसमें कई इमारते विशाल आंगन और बाग अब भी है जो इसके राजसी इतिहास की निशानी है में चंद्र महल और मुबारक महल भी है जहां पिछले जमाने की कीमती सामानों को दिखाये गया है इसको देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं लेकिन अभी यह टेंपरेरिली क्लोस्ट है सिक्स्थ है बिर्ला मंद सकते हैं इस मंदिर की दिवारों को देवी देवताओं की गहन नकाशी पुराणों और उपनिशदों के क्यान बरे शब्दों से सजाया गया है इस मंदिर को लक्षमी नारायन के रूप में भी जाना जाता है और यह लॉकडाउन में भी खुला है सिक्स है हमारा अर्ट हॉ यह राजिस्तान का सबसे पूराना म्यूजियम है यह भारत अर्भी शैली में बनाई गई एक बिल्डिंग है इस संग्राले में पूरा तात्विक और हैंडी क्राफ्ट का समान का विस्तरत संग्रे है इसका निर्मान 1887 में पूर्ण हुआ यह यह यूरॉप मिश्र चीन ग चीज़े हैं तो अगर आप यहां आते हैं तो आपको बहुत पूरानी चीज़े देखने को मिलेंगी तो आप यहां जरूर आएं उरके 6 मार्किट के बारे में बताऊंगी जोहरी बजार यहां जोलरी मिलती है त्रिपोलिया बजार बैंगल्स मिलते हैं आपर चांदपुल बजार हैंडी क्राफ्ट का समान मिलता है नहरू बजार यहां ट्रैडिशनल जूती मिलती है सिरेह दियोरी बजार यहां स्ट्रीट शॉपिंग करी जाती है नेक्स्ट है बापु बजार यहां जैपूर की सारी आइटम्स मिलती हैं अगर मेरी वीडियो अच्छी लगयों तो से लाइक, शेर, सबस्क्राइब सरूर करें थैंक यू